इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे वो होगा प्रीमियर लीग का फुटबॉल का मैच। और फुटबॉल के मैच में टीम कैसे बनाते हैं, आज के मैच में गोल कौन मारेगा, असिस्ट किसका आएगा और वो कौन से प्लेयर हैं जो 90 मिनट भी खेलेंगे, अगर गोल नहीं भी करेंगे तब भी वो आपको मैच में पॉइंट दे के जाएंगे। तो ऐसे प्लेयर्स के बारे में मैं आपको बहुत जानकारी दूंगा, बस आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना। ओके, जैसे मैंने कल की वीडियो बनाई थी, कल मैं ये बताया था कि ये प्लेयर गोल मारेगा और ये विदाउट गोल पॉइंट देगा, तो ऐसे ही आज भी इन्फॉर्मेशन दूंगा। कल हमने तीन मैच कवर किए थे Telegram Channel पर, तीनों में से दो मैच वन साइड विन हुए, एक मैच लॉस हुआ। तो आज मैंने दो मैच का शेड्यूल डाला है टेलीग्राम पर, तो दोनों की टीम दूंगा और इसमें रिजल्ट भी कहीं ना कहीं बेटर ही रहेगा। ओके, तो आज का जो मैच है पहला वो है चेल्सिया सॉरी आर्सेनल एफसी और चेल्सी एफसी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये जो सारी इन्फॉर्मेशन रहेंगी वो आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। आप वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देखना, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करना। ओके, तो चलिए अब हम इस मैच में ये जान लेते हैं कि ये मैच किस टीम के होम ग्राउंड में खेला जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज का जो मैच खेला जाएगा वो आर्सेनल के होम ग्राउंड में खेला जाएगा और इस मैच में जो चेल्सी की टीम है वो एक अवे टीम होने वाली है। और होम टीम या तो मैच को अधिकतर अधिकतर रिजल्ट हमने देखा जो या तो विन करती या ड्रॉ खेलती, लेकिन जल्दी इस मैच में लॉस नहीं करती। और अवे टीम का यही रहता है कि या तो मैच में गोल करके पॉइंट हासिल करे या मैच को ड्रॉ खेले, लेकिन विन करना थोड़ा मुश्किल होता है जब अपने से बड़ी टीम सामने खेलती हो। तो आर्सेनल की टीम कहीं ना कहीं एक बड़ी टीम है। क्यों? क्योंकि देखो प्रीमियर लीग में अगर आर्सेनल की पोजीशन देखें तो फिलहाल टाइम पर आपको सेकंड पर देखने मिलेगी और आपको चेल्सी की जो पोजीशन है वो एट्थ पर देखने मिलेगी। तो दोनों टीम की जो पोजीशन है प्रीमियर लीग में उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है और डिफरेंस के अनुसार कहीं ना कहीं आर्सेनल की टीम एक बेटर टीम देखने को मिलती है। ओके, तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम इस मैच में कितने गोल करके जीतेगी। अगर हम आपको ये बता दूँ इस मैच को ये टीम जीतेगी तब आपको लगेगा यार ये तो ना हवा में तीर मारना हुआ, लेकिन जब मैं आपको स्टैट के बेस पर एनालिसिस दूंगा तब आपको लगेगा हाँ ये एक लॉजिकली प्रेडिक्शन है, इस मैच का इतना गोल होना चाहिए। तो ये चीज़ मैं आपको स्टैट के बेस पर दूंगा। ओके, तो चलिए तो सबसे पहले हम स्टैट्स पर नज़र डालेंगे। उससे पहले दोस्त अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जिसमें मैं आपको फैंटेसी फुटबॉल वीडियोज ला के देता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना और बेल ज़रूर ऑन करना ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो।
और आज के मैच में जो स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की जो टीम रहेंगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेंगी। अब Telegram Channel का जो लिंक है ना, इसी वीडियो कमेंट में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन याद रहे, सर्च करके ज्वाइन मत करना, क्योंकि सर्च करने पर बहुत सारे फेक चैनल आते हैं। उन सबसे बचने का आसान तरीका, जो लिंक दिया है उसी लिंक पर क्लिक करें और Telegram Channel से ज्वाइन हो। ओके, तो चलिए अब हम टॉपिक पर बात करते हैं। तो दोस्त, इन दोनों टीम के बीच में जो last head to head matches हुए हैं उनके बारे में हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच हुए हैं। छः में से आर्सेनल की टीम चार जीत चुकी है और एक मैच ड्रॉ खेला है, एक मैच में हार का सामना किया। अटैकिंग गेम देखा जाए तो आर्सेनल का 2.3 का है, डिफेंसिव गेम देखा जाए तो 1.2 का है। तो कहना का मतलब, जब भी ये दोनों टीम आपस में खेलती हैं अधिकतर मैच आर्सेनल की टीम जीतती है और या ड्रॉ खेलती है, लेकिन जल्दी से लॉस नहीं करती। अटैक भी काफ़ी शानदार रहता है, डिफेंस वाइज कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है। अब जो पिछला मैच खेला था 2023 में इन दोनों टीम के बीच में, उस मैच को दोनों टीम ने अटैकिंग ड्रॉ पर किया, मतलब फिनिश किया था। उस मैच में दोनों तरफ से दो दो गोल आए, डिफेंस वाइज दो दो गोल कंसीड किए गए। लेकिन उससे पिछला मुकाबला आर्सेनल ने इसी टीम के सामने अपने होम ग्राउंड में 2023 में ही खेला था, वो मैच थ्री वन से जीत लिया। तो आर्सेनल की टीम कहीं ना कहीं बेटर है। उससे पिछला मुकाबला फिर आर्सेनल ने वन जीरो से जीती है, आर्सेनल फोर जीरो से जीती है। तो रिसेंट के तीन मैचेस में अगर देखा जाए तो रिजल्ट पॉजिटिव देखने को मिलता है आर्सेनल की ओर से। और उससे पिछले मुकाबला भी चेल्सिया के सामने आर्सेनल ने फोर टू से जीता है। एक मैच जरूर हारा है आर्सेनल ने चेल्सिया के नाम सामने, लेकिन 2021 में वो काफ़ी समय पहले था। लेकिन फिलहाल के टाइम पर कहीं ना कहीं आर्सेनल की जो टीम है वो अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी चेल्सिया के सामने काफ़ी शानदार खेलती है। तो इसीलिए मैं आर्सेनल की टीम को इस मैच में एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। ओके, तो दोस्त अब बात ये आती है कि दोनों टीम का जो रिसेंट गेम्स है उसका अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस कैसा है। अगर हम बात करें लास्ट छः मैचेस के बारे में, आर्सेनल ने छः में से तीन मैच जीते हैं, एक मैच ड्रॉ खेला, दो मैच में हार का सामना किया, 1.5 गोल पर मैच किए हैं, डिफेंस वाइज 0.8 गोल पर मैच कंसीड है। अटैक बेटर है, डिफेंस उससे ज़्यादा बेटर है और अधिकतर मैच विन के साथ साथ ड्रॉ भी खेल लेती है। पिछला मैच जो खेला वोल्वेस के सामने खेला प्रीमियर लीग में, टू जीरो से आर्सेनल की टीम मैच को जीत गई थी। अगर आपको याद होगा तो मैंने इस मैच की टीम दी थी, वन साइड हम इस मैच को जीते भी हैं। उससे पिछले मुकाबला बायर्न म्यूनिख के सामने ये टीम वन जीरो से हार गई यूएफए चैंपियंस लीग में। और उससे पिछले मुकाबला एस्टन विला के सामने, जो कि बढ़िया टीम है फिलहाल टाइम पर, उसके सामने हार गई। उससे पिछले अगर हम दो मैच और देखें तो बायर्न म्यूनिख के सामने अटैकिंग ड्रॉ खेला, ब्राइटन के सामने थ्री जीरो से जीता है, लूटन टाउन के सामने टू जीरो से जीता है। तो जो आर्सेनल का रिसेंट फॉर्म है वो कहीं ना कहीं आपको अटैक से भी और डिफेंस वाइज भी कहीं ना कहीं बेटर देखने को मिलेगा। डिफेंस वाइज क्यों, देखो पिछला मैच टू जीरो से जीता, थ्री जीरो से जीता, टू जीरो से जीता, तो तीन मैच इस टीम ने ऐसे जीते हैं जिनमें गोल कंसीड तक नहीं किए बल्कि गोल स्कोर किए हैं। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस टीम का डिफेंस कहीं ना कहीं बेटर है। ओके, अब हम बात करते हैं सामने वाली टीम का रिसेंट फॉर्म कैसा है। तो रिसेंट फॉर्म के बारे में बात करें तो चेल्सिया ने लास्ट के छः में से तीन मैच जीते हैं, तीन में से दो मैच ड्रॉ खेले, एक मैच लॉस किया। अटैकिंग गेम थ्री का है, डिफेंसिव गेम वन पॉइंट सेवन का है। जिस तरह आप चेल्सिया को जानते हो ना, जिस टीम के लिए जानी जाती है, ये अपने डिफेंस के लिए जानी जाती है, लेकिन फिलहाल के टाइम पर इसका अटैक बहुत अच्छा है। अब देखो पिछला जो मैच खेला है वो मैनचेस्टर सिटी के सामने एफ ए कप का सेमीफाइनल मैच था, उस मैच में ये जरूर हार गई, लास्ट मोमेंट पर गोल कंसीड किया था, वरना चेल्सी बहुत अच्छा खेली थी उस मैच को डिफेंस वाइज भी, और अटैक भी कहीं ना कहीं बेटर था, वो भी सिटी जैसी टीम के सामने, लेकिन सिटी नाम से ही काम बड़ा करती है। पिछला मैच जो एवर्टन के सामने सिक्स जीरो से जीता है, शेफील्ड के सामने टू टू से ड्रॉ खेला है। और याद दिला दूं, ये मैच हमने भी फैंटेसी में खेला था सिक्स जीरो वाला, ये मैच भी हमने भी जीता और चेल्सी ने भी जीता। और उससे पिछले मुकाबला देखा जाए तो फोर थ्री से जीता है चेल्सी ने, बर्नली के सामने टू टू से ड्रॉ खेला, लीसेस्टर सिटी के सामने फोर टू से जीता है। तो कहना का मतलब ये है दोस्त, एक भी मैच इस टीम ने ऐसा नहीं खेला जिसमें गोल स्कोर ना किया हो, लास्ट मैच छोड़ दिया जाए। बाकी सभी मैच में इस टीम ने गोल भी किए हैं, डिफेंस वाइज गोल कंसीड भी किए हैं। तो डिफेंस वाइज थोड़ी सी वीक है, लेकिन अटैक वाइज ये टीम काफ़ी शानदार है। तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम कितने गोल करके इस मैच को जीतेगी। अब मैं आपको इस मैच का प्रेडिक्शन निकाल कर बहुत ईजी तरीके से बताऊंगा। देखो मैं इन तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम को कंपेयर करूंगा। तीनों फॉर्मेट में जो टीम कंपेरिजन में आगे निकल कर आएगी वही टीम आज के मैच की फेवरेट टीम रहेगी। ओके, तो सबसे पहले हम दोनों टीम की पॉइंट टेबल के अनुसार कंपैरिजन करेंगे। दोनों टीम के हमने हेड टू हेड मैच देखें तो उसके अनुसार कंपैरिजन करेंगे, और दोनों टीम का हमने रिसेंट गेम्स देखें तो उसके अनुसार भी हम मैच का प्रेडिक्शन यानी कंपेरिजन करेंगे। ओके, तो पहले हम बात करें पोजीशन के बारे में। आर्सेनल की टीम सेकंड पोजीशन पर है और जैसे मैंने आपको बताया चेल्सी की टीम जो है काफ़ी डाउन पोजीशन है, तो यहाँ पर आपको आर्सेनल की टीम आगे देखने को मिलेगी। बात करें हेड टू हेड मैच इस बारे में, तो इन दोनों टीम बीच, बीच में छः मैच हुए, छः मैच से चेल्सी सिर्फ एक जीती है, चार मैच यहाँ पर आपको आर्सेनल की टीम जीतती नजर आई है। तो यहाँ से कौन सी टीम आगे, आर्सेनल। बात करें दोनों टीम का रिसेंट गेम्स के बारे में, तो लास्ट के छः छः मैच पर अगर देखें, छः में से तीन मैच आर्सेनल की टीम जीते, दो ड्रॉ खेले, एक लॉस किया। वहीं पर बात करें चेल्सी के बारे में, तो चेल्सी ने लास्ट के छः मैच में से तीन मैच जीते हैं, एक दो ड्रॉ खेले, एक लॉस किया। तो कहीं ना कहीं दोनों टीम का अटैकिंग गेम तो बेटर है, लेकिन डिफेंस वाइज अगर नापा जाए तो आर्सेनल की टीम कहीं ना कहीं बेटर खेली है रिसेंट के मैचेस में। तो इसीलिए मुझे लगता है कि आज के मैच में जो आर्सेनल की टीम है वो इस मैच में एक फेवरेट टीम है। तो अब बात ये आती है कि मैच का स्कोर लाइन क्या होगा, कौन सी टीम कितना गोल करके मैच को जीतेगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, चेल्सी की तरफ से इस मैच में गोल आएगा। क्यों आएगा? जैसे कि हमने देखा है कि चेल्सी बहुत ज़्यादा अटैकिंग गेम खेलते हैं फिलहाल के टाइम पर, और गोल तो एक कंसीड करेगी ही करेगी, लेकिन गोल स्कोर जरूर करेगी। अभी बात यह आती है कि कितने गोल करेगा आर्सेनल इसके सामने। ओके, तो मुझे लगता है कि आर्सेनल की टीम जो है दो गोल से ज़्यादा ही करेगी, मतलब दो गोल तो आपको आर्सेनल की तरफ से देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो ये मेरा प्रेडिक्शन है इस मैच को लेकर, मतलब दोनों तरफ से गोल होना तय है। इस मैच को आर्सेनल जीतेगी और दो गोल करके जीतेगी, ये मेरा प्रेडिक्शन है मैच को लेकर। यही प्रेडिक्शन अब हमें अपनी फैंटेसी की टीम बनाने में यूज़ करनी है। अब टीम में किस किस प्लेयर को लेना है, टीम में किसको कैप्टन देना है, किसको वाइस कैप्टन देना और कौन गोल मारेगा, तो ये सारी जानकारी आपको दोनों टीम की जो लाइनअप रहेगी और जो प्लेयर का स्टेट्स रहेंगे उसके बेस पर दी जाएगी। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल मत करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हर रोज़ मैं फुटबॉल की ऐसी ही इन्फॉर्मेशन साथ वीडियो लाता हूँ। ओके, तो चलिए अब हम सबसे पहले लाइनअप पर फोकस करेंगे। तो सबसे पहले हम लाइनअप देखेंगे जो होम टीम है आर्सेनल एफसी। तो आर्सेनल एफसी की आपको लाइनअप इस तरह देखने मिलेगी। ये टीम फोर थ्री थ्री के फॉर्मेशन से खेलती है। हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। स्टेट को समझ सकते हो, जैसे कि बुकायो साका ने टीम के लिए इकतीस मैच खेले हैं, इकतीस के इकतीस मैच में स्टार्ट कर चुका है। अगर हर मैच में इस टीम के लिए एवरेज देखें पर मैच में कितना मिनट खेलता तो कम से कम अस्सी और नब्बे मिनट के बीच में खेलता है। टीम के लिए चौदह गोल कर चुका, आठ असिस्ट निकाल चुका। तो इसी प्रकार आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को इजीली रीड आउट कर सकते हो। ओके, तो सबसे पहले हम लाइनअप पर फोकस करेंगे। तो David Raya as a goalkeeper रहेगा आर्सेनल की तरफ से। देखो आप चाहे तो इनको अपनी टीम में ले सकते हो, सामने टीम भी अच्छी अटैकिंग टीम है। अगर आपको लगता है कि आर्सेनल की टीम गोल कंसीड कर सकती है तो उसके हिसाब से ये बेटर रहेगा, लेकिन मैं इनको अभी के लिए ड्रॉप करूँगा। ओके, बात करें यहाँ पर जैकब कीवियर और यहाँ से बेंजामिन वाइट, ये दोनों इस टीम के लिए फुल बैक के तौर पर खेलते नजर आएंगे। और फुल बैक का काम जो होता है क्रॉसेस, असिस्ट निकालना, पासेस इतना ज़्यादा नहीं करते, लेकिन इंटरसेप्शन टैकल अच्छा कर लेते हैं, जिनसे फैंटेसी में पॉइंट काफ़ी अच्छा आ जाते हैं। तो बेंजामिन वाइट को मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा आपकी टीम में। ओके, बात करें यहाँ से गैब्रियल और यहाँ पर आपको विलियम सालिबा देखने मिलेगा। देखो गैब्रियल एक ऐसा प्लेयर है जो पासेस एक्यूरेसी काफ़ी शानदार रखता है। अगर देखा जाए तो गैब्रियल ने इस सीजन में चार गोल स्कोर भी किए, वो भी हेडर वाइज। देखो गोल इसका चांस बहुत कम रहता है गोल आने का, लेकिन चार गोल कर चुका है तो आप सेंटर बैक को ट्राई कर सकते हो। विलियम सालिबा इस सीजन में देखा जाए तो सालिबा का सिर्फ दो गोल एक असिस्ट आए, लेकिन ये बहुत क्लास प्लेयर है और अब से पहले जिस क्लब के लिए खेला था उस क्लब में ये एक हेडर के तौर पर सबसे ज़्यादा गोल इसने किए थे। ओके, ये याद दिला दो, ये बेहतर प्लेयर है। अगर यही लाइनअप रही, मतलब डिफेंस सेक्शन में किस किस को लेना, मैं बेंजामिन वाइट को लेकर चलूँगा और गैब्रियल को देख चलूँगा। ये दो प्लेयर तो हैं, क्योंकि मैं दोनों तरफ से गोल की उम्मीद कर रहा हूँ तो बाकी डिफेंडर इतने ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, तो इसके हिसाब से मैं सालिबा और जैकी कीवियर को ड्रॉप करके चला हूँ। बात करें अब मिडफील्ड सेक्शन में, Kai Havertz, Declan Rice, Martin Odegaard. देखो मार्टिन ओडेगार्ड ने पिछले मैच में गोल स्कोर किया तो हमने अपनी टीम में वाइस कैप्टन बनाया था।
तो एक बेटर प्लेयर है और इस टीम का कैप्टन है, ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है, विदाउट गोल पॉइंट भी देता है और गोल असिस्ट तो करता ही करता है, तो इसलिए मैं इनको जरूर सजेस्ट करूँगा, वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। Declan Rice without goal point देता है, गोल असिस्ट का चांस थोड़ा सा लेस रहता है, लेकिन कभी कभी असिस्ट प्रोवाइड कर देता है और अब तक इसने टीम के लिए छः गोल और पाँच असिस्ट निकाले, तो इसलिए मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं बेटर खेलेगा तो इनको रख लेना चाहिए। काई हावर्ट्स भी काफ़ी शानदार खेला, एज ए मिडफील्ड सेक्शन खेलता है, कभी कभी आपको स्ट्राइकर के तौर पर देखने मिलता है, तो इसका कुछ कंफर्म नहीं था, लाइनअप में कभी भी इसको चेंजेस किया जाता है। ओके, तो अगर आप ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं इनको मिस करके चला हूँ। बात करें हैं लिएंड्रो ट्रोसार्ड, भाई ये ऐसा प्लेयर है अगर गोल करेगा तब पॉइंट देगा, अगर गोल नहीं करेगा तो पॉइंट नहीं देगा। अगर आपको लगता है कि गोल करेगा तब तो इनको लेकर जाना, अगर आपको लगता है गोल नहीं करेगा फिर उस कंडीशन में डेक्लन राइस बेटर रहेगा। ओके, गैब्रियल जेसस को मैं सजेस्ट करूँ क्योंकि इस टीम का फॉरवर्ड है, पिछले मैच में नब्बे मिनट भी खेला था, तो इसका चांस आर वेरी हाई कि आज के मैच में गोल करे। बुकायो साका इस टीम की तरफ से पेनल्टी टेकर भी टॉप हाइट गोल टेकर है तो और असिस्ट का चांस पूरा बना रखता है, तो ऐसे प्लेयर्स को बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। यही लाइनअप रही तो आप देखो इनको तो लेकर चलना ही चलना, मतलब ये वो प्लेयर्स हैं जिनको आज के मैच में हम बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। ओके, और मैं डेक्लन राइस को भी सजेस्ट करूँगा क्योंकि ऐसे जो क्लोज मैच होते हैं उनमें मिडफील्ड का काफ़ी ज़्यादा अहम रोल रहता है, तो हिसाब किताब के हिसाब से इनको लेना बनता है। अब आपकी चॉइस ये है कि इन दोनों में से एक को सेलेक्ट करना, अगर आपको लेना तो लो, नहीं लेना तो कोई बात नहीं। अगर आपको डिफेंस लेना तो यहाँ पर इनको ले जा सकते हो। ओके, जो बै-, मैट जो बेटर प्लेयर है उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे ही दी है कि इनको आप ग्रांड लीग में यूज करना, इनको स्मॉल लीग में आपको अपनी टीम में लेना है। ओके, तो चलिए अब हम सामने वाली टीम की लाइनअप और प्लेयर का स्टेट्स पर नज़र डालेंगे। तो आज के मैच में चेल्सी की टीम है, लाइनअप कुछ आपको फोर टू थ्री वन के अनुसार देखने मिलेगी और हर एक प्लेयर का स्टेट्स यहाँ पर है। स्टेट सबसे पहले रीड आउट कर लेते हैं। कोले पालमेर ने टीम के लिए सत्ताईस मैच खेले हैं, तीस मैच में स्टार्ट कर चुका है। ऑलमोस्ट जब भी स्टार्ट किया हर मैच में नब्बे मिनट खेला, टीम के लिए बीस गोल कर चुका, नौ असिस्ट निकाल चुका। तो अगर देखा जाए तो पालमेर एक बेटर प्लेयर है इस टीम की तरफ से, गोल का भी असिस्ट का चांस रखता है। तो लाइनअप पहले हम फोकस करेंगे, पेट्रोविक इस टीम का गोलकीपर रहेगा। आप चाहे तो इनको अपनी टीम में एज ए प्लेयर पिक कर सकते हो, चाहे तो ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि गोल कीपरिंग सेक्शन में हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शन रहते हैं, दोनों गोलकीपर में से किसी एक को लेना होता है। तो मेरा जो सजेशन है कि चेल्सी के ही गोलकीपर आज के मैच में बेस्ट रहेगा। ओके, मार्क कुकुरेला और यहाँ से गुस्टो दोनों फुल बैक रहेंगे। दोनों फुल बैक का देखा जाए तो इतना ज़्यादा इंटरसेप्शन टैकल तो नहीं आता, लेकिन गुस्टो एक ऐसा है कि असिस्ट पोटेंशियल काफ़ी हाई रखता है, तो इनको ट्राई कर सकते हो। लेकिन थोड़ा इंजरी के कारण मुझे लगता है कि आज के मैच में शायद स्टार्ट ना कर पाए। चालो बो पिछले दो एक साल से ये इंजरी से कम बैक किया इसने, तो एक बेटर प्लेयर था, अब इसका इतना मैंने गेम प्लान अच्छा नहीं देखा है तो इसलिए मैं सजेस्ट नहीं करूँ। थियागो सिल्वा जो कि पासेस एक्यूरेसी काफ़ी अच्छा लगता है और इस सीजन में थियागो सिल्वा ने तीन गोल स्कोर किए भी हैं हेडर वाइज, तो इनको मैं जरूर सजेस्ट करूँगा। Okay, Enzo Fernandez penalty taker तब है ये, तब पालमेर नहीं खेलेगा क्योंकि बैकअप में पेनल्टी लेता है, लेकिन विदाउट गोल ये पॉइंट बहुत अच्छे थे, गोल असिस्ट का चांस थोड़े से कम रहते हैं तो, लेकिन आप grand league mini grand league में यूज करना। अगर आपको लगता है कोई अटैकर अटैकर गोल नहीं करेगा तब ये मिडफील्ड में ज़्यादा पॉइंट देगा। काई शेडो सैम लाइक ऐसे ही प्लेयर है, गोल असिस्ट का चांस बहुत कम है, लेकिन अगर आपको लगता है कोई स्ट्राइकर फ्लॉप होगा तब ये ज़्यादा पॉइंट दे जाएगा, तो इनको तभी लेना जब आपको लगता है कि शाम ये टीम गोल नहीं कर पाएगी। ओके, अब हम बात करें गलागेर इस टीम की तरफ से कैप्टन भी है और अगर देखा जाए तो बेस्ट परफॉर्मेंस इसने किया भी है क्योंकि अब तक ये हर मैच में नब्बे मिनट खेला, तीन गोल छः असिस्ट निकाल चुका। पालमेर इस टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा गोल स्कोर करने वाला प्लेयर प्लस पेनल्टी टेकर है, तो इनको मैं इसलिए सजेस्ट करूँगा। यहाँ पर मधुका है, देखो एक हल्की टीम होती मैं बोल देता कि मधुके को ट्राई करना, लेकिन ग्रैंड लीग यूज जरूर करना क्योंकि मधुके अपने दम पर मैच विन करवा देता है, मतलब गोल कर देता है। निक जैनसन है, इस जैक्सन है, ये भी इस सीजन काफ़ी शानदार खेला है, दस गोल और चार असिस्ट निकाल चुका है, तो इनको मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा। ओके, अगर यही लाइन अप रही तो किस किस प्लेयर को लेना है, सीधी सी बात है, हमें इस टीम का गोलकीपर लेना है और हमें पालमेर लेना है, कॉनर गलागेर लेना है, निक जैक्सन लेना है, मतलब ये चार प्लेयर तो कन्फर्म है। अब पांचवा प्लेयर या तो अपनी टीम में फर्नांडीज लो या थियागो सिल्वा लो या अपनी टीम में गुस्टो लो, या अब ये तीन में से एक को सेलेक्ट करना, जो कि मैं सेलेक्ट करके चला हूँ यहाँ पर थियागो सिल्वा को। ओके, बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने है, इजीली रीड आउट कर सकते हो। मैंने आपको बताया जैसे जैक्सन ने अट्ठाईस मैच खेले हैं, हर मैच में ऑलमोस्ट स्टार्ट किया है और दस गोल चार असिस्ट निकाल चुका है। तो इसी प्रकार आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो। ओके, तो चलिए अब टीम का प्रीव्यू पर नज़र डालते हैं, इस मैच में कैसे हमें टीम बनानी। देखो सिंपल है, कैप्टन जो हमारी टीम रहेगा पालमेर, क्योंकि इस टीम की तरफ से यही गोल मारने का सबसे ज़्यादा चांस रखता है, या निक जैक्सन मारेगा, तो इन दोनों को मैंने लिया है ताकि अगर आर्सेनल की सॉरी चेल्सी की टीम अगर गोल करेगी तो वो प्लेयर हमारे पास होने चाहिए, तो इनको मैंने लिया। और वाइस कैप्टन वीकली बुकायो साका रखा क्योंकि पेनल्टी टेकर भी और गोल असिस्ट का चांस बने रहते हैं, विदाउट गोल पॉइंट देता। मार्टिन ओडेगार्ड ने पिछले मैच में गोल स्कोर किया था, चाहे तो आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हो। डेक्लन राइस को मैं अपनी टीम में लेकर चला हूँ, कॉनर गलागेर को लेकर चला हूँ, गैब्रियल जेसस को लेकर चला हूँ और थियागो सिल्वा, बेंजामिन वाइट और गैब्रियल को पिक करके चला हूँ। मतलब वो सभी प्लेयर्स मैंने लिए हैं जो मैंने आपको वीडियो में बताए कि कौन कौन से बेस्ट प्लेयर रहेंगे। अगर यही लाइनअप रही तो उसके हिसाब से ये प्लेयर मुझे बेस्ट है। कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रोटेशन हो सकता है आफ्टर लाइनअप। दोनों टीम की डिफेंस देखा जाएगा कि पालमेर क्या उनके डिफेंस को तोड़ पाएगा, क्या बुकायो साका उनके गोल उनके गोल पोस्ट को गोल कर पाएगा, तो ये चीज़ देखने वाली बात रहेगी लाइनअप पर। तो जो भी कुछ चेंजेस होंगे तो आफ्टर लाइन Telegram Channel पर इस मैच की फाइनल टीम अपडेट कर दी जाएगी। तो thank you so much video को देखने के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन आपके सामने है, लाइक कर देना। चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना और कोशिश करना इस मैच में खुद से टीम बनाने की। ओके, क्योंकि मैंने आपको जो इन्फॉर्मेशन दी है वो आपको वीडियो में इसलिए इन्फॉर्मेशन दी ताकि आप हेल्प के जरिए अच्छी टीम बनाओ। ओके, होप सो वेल, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Take care guys.